अच्छा दिए तो अभी तक हमने क्या कर लिए सबसे पहले हमने बना लिए डाइलोग फ्लोग चैट पॉट और इस डाइलोग फ्लोग के चैट पॉट को आपको भी नजर है अच्छा एसमेस से कर लिया है और आपने किसे कर लिया है और कौन सा प्रेट फॉर्ण सम्स वोत्व टली आप्ड फेस्बुक मेसंगर और आफन नंबर पे कर लिए और एक और प्लेटफॉर्म पर भी किया है वेबसाइट पर किया है यह हमने दुछ तुरू किया है इम्बैडट कोल्ड के दरिए कि एक इम्बैडड को डायलोग फ्लोड ही आपको देज़ता है स्थाइट और वो आप लिजा लिए किसी पी वैब साइट करते हैं तो वह बनके आजाता है अब हम आज करने जा रहे हैं रिएक की एपसब मुध्य शुच्क हमारे चाइब पॉर्ट हई सको रियक्त की एपस आप से इंटिग्रेट करने जा रहे हैं अच्छा और हमारे पास यह यह है डायलोग फ्लो राइट अच्छा और हमारे जो नेक्स्ट यारिक आज की इंटी डीरेशन के बाद दो नेक्स्ट चीज पढ़ेंगे वों क्या रइंगे वों बरेंगे मैं थे अप सब्सक्राइब कि अप ने नहीं पड़ा हमने डायलोग फ्लोग उपर एक बेसिक चैटबाट बना लिए जो वैदर एप्लिकेशन ने छोटी सी आप उससे कुछ पूछते हैं और आप लोगों ने अपना अपना वर्चोल वर्जन भी बना लिए आप से कोई आके बात करें तो हमने सबसे पहले यह यह वाली चीज़ पढ़ी है उसके बदम में एक-एक करके उसको सब जबाओं पर इंटिग्रेट करो लिए SMS से भी उससे बात कर सकता है वंदा WhatsApp से भी बात कर सकता है टेलीग्राम से भी Facebook से भी कॉल करें के भी बात कर सकता है किसी वैब साइट पर एंबेडेट कोड है उसमें बहुत सारी तरह का रिस्पान्स वह देता है आपको वही करना पड़ता है एवन जो कि आप उसमें हर चीज का कलर भी द्याहीं कोई और आप रबोटों लगाना चाह रहा है तो आपके बस आप्शन अवेलबल नहीं है अभी तक तो नहीं है अच्छा फिर अगर आप चाहते हैं कि उस पे फुल कंट्रॉल तो वह भी नहीं है अच्छा फिर आप अगर उसमें पर आप चाहते हैं अपनी मर्जी से कंपोनेंट्स दिखाना चाहते हैं तो वह भी उसके अंदर चीज़न नहीं होती है। फिर आप चाहते हैं कि पहुत सारी जावस्क्रिट की चीज़ने नहीं कर पाते हैं क्योंकि वह आइसोलेशन जो आइस इना आई प्रेंडी तो आइफ प्रावर आपको security reasons की वज़े से रोग देगा तो उसमें ये सारी limitations की वज़े से हम उसको react की app में integrate करें अच्छा हम एक react की application पहले बना चुके हैं या आप react की basics आप पड़ चुके हैं अच्छा हमने क्या बनाया था दो application बनाया है एक चैड अप्लिकेशन बनाया था एक उसके सामने box बना वहता था उसमें कुछ भी लिखके हो सब्सक्राइब करेंग करता था तो सर्वर पर इसको एक तो यह था हमारे दूसरा हमने बनाया था चैड अप्लिकेशन चैड अप्लिकेशन क्या थी कि यूजर हेलो बोल्टा था तो सामने से जावा स्कूर्ट से इसको एक response कर देता था सब्सक्राइब कर देंगे इसमें हमने सर्वर से वर डेटा मंग वाया था अच्छा तो हम उसी अपने जो रिस्पॉंस हम उस पे इसको हम इंटिग्रेट करता है तो मैं इसको बंदर देता हूं और हम वापस आजाते हैं अपने डायलोग फ्लो का वह चैट पॉर्ट है जो हमने अभी तक डायलोग फ्लो में यह बना लिए कितना इंटेंट दो इंटेंट बना लिए हमने और एक वैदर इंटेंट हो गया करता है तो उसको जो रिस्पॉंस मिलेगा वह चैट पॉर्ट में हार्ट कोड़ेट हुआ अगर फोन करके वह पूछता है कि वह वाट्स दा वैदर तो उसको हार्ट कोड़ेट रिस्पॉंस मिल जाएगा इसी तरह रियक्त की एब में अभी जो हम इंटीग्रेशन करने वाले हैं जब रियक्त की एंड बन्दा बात करेंगो और उसको यह हाट पॉड़ेट रिस्पॉंस मिल जाएगा और इंशाल्ला इसके बाद जैसी हैं वैभूप पड़ेगे तो यह हाट पॉड़ेट रिस्पॉंस पर डानेकि पर डानेगा या किसी ओपन वैदर एपियाई से आरा ह लेकिन आज की क्लास में तो जाहर हम नहीं कर पाएंगे आज तो रियक्त से इंटिग्रेशन कर लें तो आज का गोल शीव हो है इंशाल्ला अगली क्लास में टेम को यह हम को दूसरी क्लास आग के आगचा अब तो हम खेर कोई की दूसरी इस्तमाल करेंगे क्रिक्ट की एक open API मौझूद है जो चलता वा मैंच है उसका वो लाइव स्कोर बगारा दे रहा होता है तो हम उस तरह की कोई चीज बना लेंगे के वह किरिक्ट अभी कौन सा मैच चल रहा है तो वह बोले भई अभी ट्वंटी फ किस कंट्री में अभी कितने लोग इंफेक्टेट हैं वह आपको बता रहा होता है रियल टाइम डेटा करते रहा होते हैं तो फैर किसी का लिंक कि यहां पर दिखेगा है अब है यह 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 जो करना तो हम कर चुके हैं करो go कर फरे इंग वह यह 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 ब Adm49त कि औुके हैं तो हम अाइज तो हम साम में कज़ारु के अंदर को इसका में नाम चेंज कर देता हूं इसका नामों कर दता हूं मैं ट्री कि कर रियेक्ट एड कि इंटिग्वेश्ट से लिए कि वह कॉपी कर रहा था और इतने में उसको क्या कर दिया रीडियम कर दिया तो वह बिचारा कॉपी नियुंपा है तो हम उसको हाथ से अलग से चीज है ना सारी अंदर से कॉपी करें लिए तो अब जो हमारी रियक्ट की अप्लिकेशन थी पहले तो इसको हम चला के देख लेते हैं ठीक है कि इसमें एक्जिस्टिंग जो कुछ हुआ है वो क्या हुआ हुआ है अच्छा तो इसको चलाने के ल इस फोल्डर में आ जाता हूं मैं मैं कहता हूं सीडी जीनो फाइल उसके पास सीडी थी ठीक है रियक्ट एप इंटिग्रेशन फोल्डर में आ जो है अच्छा यारी तो पी इतने देर में होगा तरी क्या होगा कर दो आप कर दो कि अ कि अ इस कि अ हो गया कॉपी ना कापी हो गया भी है कॉपी हो रहा है था मैंने कैट तोड़ा वेट पर ना अच्छा मैं इक दफा और उसके बाद मैं क्या करूंगा एंपी एंडर तो यह मेरे पास एप रन हो गई है और इस एप के अंदर क्या कुछ है वो भी हमें नजर आजाएगा सामने अच्छा इस इस रिएप की एप के साथ एक चोटा सा सर्वर भी हमने बनाया था वह नजर नहीं आ रहता है कि मैंने बलत आप कॉपी करती है मैं जभी गोलना इसमें वह क्योंने दिख़़ा हुए कि ये चाय डाप वाली मुझा कॉपी करने दी और मने लिए जब करने लिए तो रस्कॉंट्स कहांसे लिया हमने अधि कि अग्यों से उसके लिया तो लेकिन कई अड़ी सर्वर्ब होगा ना मारा जिस रिस्पॉन्स आरा चालो वोन सर्वर्वर बना लें पिए असना है और आट जिसे देगी थी मेना फेस्बू के लगाई ने वरी हो इसको पिल और पेस्बू के लगाई मैं शेर गरतुब है अच्छा थोड़े है तो यह वो रियक्ट की चैट अप्लिकेशन है जो हमने इससे पहले वराई थी इसमें अगर बंदा बोलता है हाई तो सामने से डमी रिस्पॉंस आ जाता है इसके लिए कोई सर्वर गालबन नहीं लगाया था हमने इसके अंदर ही ना src की फाइल के अंदर ही हमने क्या किया था हमने कहाता है कि exios.post करो और अगर वो फेल हो जाए तो भी एक रिस्पॉंस हमने रखवा दिया था हमने क्या किया था एक रिक्वेस्ट बेजी थी localhost 3000 और करके एक सरवर हमने बनाया था अच्छा अगर उससे रिस्पॉंस आ जाता है तो वो रिस्पॉंस डिस्प्ले करवागो अगर उससे रिस्पॉंस नहीं आता है तो डमी रिस्पॉंस फ्रांग ऐसे करके दिखाओ अच्छा अब मुझे करना यह है कि मैं exios.post जो है नहीं वाला यह मैं डायलोग फ्लो की API यहां से डायरेक्ट कॉल करते हैं असूलन त महीं करते हैं कि अपने सरवर पर को लेके जाते हैं जैसा कि हमने टाइलिग्राब में फेस्बूक मैसेंजर में इन चीजहों मैंने पहले सा दिखा रहा है कि यह क्या करते हैं अपना जो इसको एक यह बेजते हैं और वहां सब्सक्राइब करने लगा हम अपने मैसेज को रियक्ट की अप्लिकेशन से डायरेट डायलोग फ्लो के नहीं बेजेगे पावरुदि इसके कि हम भेज सकते हैं लेकिन उस सुरत में होगा क्या है कि हमारे जो प्रेटेंशल डायलोग फ्लो हम यह काम सर्वर बना लेते हैं अब सर्वर बनाने के लिए मैं क्या करूंगा जो पूरी फाइल है न इसको उठाके क्या करोंगा एक फोल्टर बना लूँगा वैब के नाम से उसमें फेज़ दो एक लासिक तरीठा है सर्वर और इसको एक साथ चलाने का वह तरीका करता हूं मैंने कहा व्याइब और एंटर किया और ये सारी चीज़ें उठाके मैं क्या गरूंगा वैब में भेज़ने लिए इस अपको मैंने उठाया और वैब के अंदर मैंने ट्रांसफर अगर दिया अच्छा और यहां पर आएके मैं क्या करूंगा इंडेक्स.mjs के नाम से एक सर्वर की फाइल बना लोगा इंडेक्स.mjs हो गया अच्छा है और मुझे यहां पर सर्वर के लिए और क्या क्या चीज़ें चाहिए होती है मुझे पूरा एक boiler plate साही होता है जो मैं क्या करता हूं हमारे nord.js की class में से हमने जो बनाया वाता code वो पूरा यहां पर उठाके लिए आता हूं अच्छा यह मैं जो copy करके ला रहा हूं इसका मतलब जस्ट यह कोई नई चीज़ नहीं कर गए यह हम पहले से कर चुके हैं उस कर लिए और उसको लाके हमने कहां पर पेस्ट कर दिया कि यहां पर लाके मैंने उसको पेस्ट कर दिया और यहां पर मैंने NPM आई चला दिया मैंने क्या किया है अब सर्वर को मुझे रेंड भी करना है मैंने का NPM रन डेव अच्छा उसमें डेव कर वह नहीं लिखा वाक लिख देते हैं कि इसमें स्क्रेट में लिखी भी दी तो मैंने लिख दी यह मेरा सर्वर चलना शुरूर हो गया अभी सर्वर में क्या लिख वह देखते हैं हमारे मतलब की चीज उसमें जाहरा नहीं लिखी विया एक वाइलर ग्रेट पोड हो अच्छा मुझे सर्वर भी रंग करना है साथ में और साथ में क्या करना है मेरा फ्रेंट एंड भी रं स्टार्ट दबा दिया अब इससे क्या हुआ है लोकल रोस त्री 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 त्रीट नहीं हो पाता इसलिए अहत्यातन में नहीं चलाया है जरूत नहीं लेकिन उसकी अच्छा और मैंने प्रेंट इस्टार्ट दबा दिया अब इससे क्या हुआ लोकल रोस थ्री त्री ताउजन पर मेरा रियक्त की अप्लिकेशन रहन हो चुकिए और लोकल रोस थ्री ताउजन पी इसलिए नहीं चलता वह मैंने बात में गूगल किया वाइट थाउजन मेरे नहीं पास तुम् वह कोई निया मंजन निकाला है एरप्ले वह लैप्तॉप में उसका फीचर आगे एरप्लेगा फोन से एरप्लेगर सकते हैं तो वह इस वजह से ना 5000 उसके लिए रिजर्व कर दिया अब यह फिगर आउट करने करने में मैं री स्काइट कर रहा हूं लैप्तॉप मैं सब दिल में धंदर राट घ्र हवावे कर आउट रहे एक विश्च डाल दर दी दिया चाइनवर लोगे तो मैंने अपने सर्वर को 7000 पे लिए करके रं कर दिया और यह ओद्रस और रहे इंट यूव्स अब तो बटका मुझे लग रहा है कुछ इस पतानी सेवन पाशल नियुक्त सेवन ताउजन वं गरत अधा है अधाया नहीं है तो अभी मेरा जो सरवर हो रहा है वह ho वह सेवन थाउजन वन पर रहा है और मेरा जो फ्रेंट देंड वो किस पर रहा है तो अब मैं सबसे पहले ये करता हूँ करना में चुरू करना हूँ जो यह नि जो हमारे पास रिक्वायर्ड है जो काम अब अबशुरू करना हूँ यह तो हमने पुरॉजेक्स से कॉपी करके बॉयलर प्रेट टयार कर लिया अभी एक्चुल काम होने दा रहा है अच्छा तो एप.js पे जो मैं सर्वर को कॉली करता था अब वो सर्वर में कौन सा कॉली करूंगा और यहां पर मैं पोस्ट बना देता हूं अच्छा इसमें रिस्पॉंस रट सेंड कर गया है आएं हम कोशिश करते हैं कि हम रिस्पॉंस बिला जेसन भी तेकर जेसन में बेनेफिट यह रहता है है कि कल को कोई और मजीद कीज भी आइड कर सकते हैं तो मैंस में मैसेज ऐसे लगा देता हूं और एक यह मैंने जेसन रिस्पॉंस बना लिए अगर मैं सिर्फ इस्ट्रिंग देशता तो मिरे लिए बाग में यह पॉसिबल नहीं रहता है कि मैं मजीद चीज़ेंड करना है कि फ्रॉंग ऐसे कुछ भी लगाना है तो में भी सकता हूं मेरे फ्रैंट टाइम पे को इस्तमाल हो रहा हो या ना हो रहा हो इससे फर्क नहीं पड़ता मैं अगर भेज रहा हूं कोई चीज इस्तमाल को मसला नहीं है अदर्वाइस अगर मेरे स्ट्रिंग होती उसमें में इडिशनल पेरामेटर भेजने के लिए पॉसिबल नहीं रहता है अच्छा अब हुच रहा हूं कि क्या बात है अब ही मुझे एडिशनल पेरामेटर नहीं चाहिए हुई मेरे पास एक मैसेज रिप्लाई आजाए वही मुझे चलेगा अच्छा मैं अपने फ्रेंट पे अच्छा यहां से रिप्लाई में क्या बेंचते हैं आई हमां हेलो वर्ड अच्छा और यहां पर रिप्लाई है जो मुझे मिला है तो मुझे यहां पर यह रिप्लाई रखाना दोड़े है सब्सक्राइब लुक्त करें तो तो दोनों में नाम सेम है टाक्स कर दिया में सब्सक्राइब क्योंक पर वे इसको में टेक्स वाज़ मुझे जनाव अच्छा जी यह मेरा सेंड मैसेज का फंक्शन है जो किस पर चलता है सेंड का बटन दबाने पर चलता है और इसमें मैंने क्या किया हुआ है सबसे पहले सैट मैसेज जो मेरा सेंड इक्वल्ड यूजर और टैक्स इक्वल्स जो भी बंदे ने अभी टैक्स मैसेज लिखा वो मैं रखवा दो अच्छा मतलब यूजर का जो मैसेज डिस्प्ले करवा देता हूं स्क्रीन पे क्योंके स्क्रीन पर एंटर करवा रहा हूं अच्छा उसके बाद यह रिक्वेस्ट लगाता हूं मैं सर्वर पर अभी मेरा सर्वर लोकल है कल को यह हरी को पर भी होगा अच्छा उसके देन पर जो रिस्पॉन्स आता है ठीक है उसका सेंडर मुझे पता है कि बॉट लगाया और मैंने का टैक्स जो है वो यह भीज़ा इसके बाद मैंने डोट टार्गे रिसेट किया इस से क्या हुआ मेरा जो सौंग था कर रहा था वो रिसेट करणा के उसके लावा टेक्स करके इन वैरीवल बनाया हा था जिस इस स्ने इंपूट से वैली उठा आगा रियक्ट से पहले हम क्या गरते थे गैट अधी करके तो यह हमारा काम हो चुका है यहां पर यहां पर आगे तरह मैं हाई लिखता हूं मतलब अभी की सर्वर मेरा फेल हो रहा है क्रॉस ओरिजन का इशू के लिए क्या करते हैं कौन पताएगा और सप्लाय करते हैं तो हम देख लेते हैं कि हमने कॉर्स किसी में यूज किया हुआ है कि नहीं किया हुआ मही ना पहले किया वहां से पॉपी करके लाएंगे लिखेंगे क्यों इसकर लाएं कि और यह एप दो लाइन लिख लागा दिया तो करना पड़ेगा तो मैंने रोका चलते में सर्वर को इसको स्टॉप किया और कॉर्स क्योंकि इंस्टॉल नहीं है तो वह इंपोर्ट नहीं हो पाएगा अच्छा ठीक है जी कॉर्स के वाद अगर जो यह मैंने लिखा है इसका मतलब होता है सबको इलाओ कर रहा होता है इनकी सब्सक्राइब करते हैं जहां जहां से रिक्वस्ट आप चाहते हैं कि आए जाए जाए तो वह यहां पर आरे में पास करना बागता है वह इनकी डॉक्यमेंटेशन में चीज मौजूद है तो कॉर्स काम यह करता है असल में क्रॉस और गूगल क्रोम का और जितने सब्सक्राइब करते हैं यह चाहता है कि मेरे सर्वर पर रिक्वेस्ट जब ही आए जब यूजर के पास फेस्बुक डॉट कॉम कोई और चीज ना लिखी दिए तो इन चीजों को स्टिल से आप सेक्योर्टी ब्रीचेस को रोग नहीं सकते लेकिन कुछ हट तक उसको कम कर सकते हैं जो नॉर्मल यूजर है ठीक है जो बतलब बिलकुली ले मैं है वो सम्टाइम है कोने से बच जाता है क्रॉस और जिए इस लिए इस तिल आप इसके जरी चीजों को रोग नहीं सकते ब्रीचेस को रोग नहीं सकते लेकिन एक समझ लो एहतियाती म आप मैंने हाय लिख और तो यह पर से सरवर से रिस्पॉंस आ रहे तो अब मेरी प्लिकेशन तो यह कि सर्वर से चर्क्स पर सर्बर पहले किया से अब सरवर पर हमें क्या सटिंग करनी है से लेकिन उसमें आपके अपने से क्या होता है कि वही चैट बोट ने कोई और भी अपने में डिपलाइब सकता है तो इसलिए हम क्योंकि डायलोग फ्लोग को तो नहीं पताना है कि कौन है कौन नहीं है वो तो प्रेदेंशल लेखेंगा और वो इस्ताहल करना देदेगा थे अपने API वगरा सब लिखी है सब कुछ किया है तो आप किस कोई आया माँ पे उसने देखा वे यारिया तो चैट बोट उसने सेम चीज़ अपने वेब साइट पर जाके लगा दी तो अब उसकी वेब साइट से भी आपका चैट बोट इसका माल होगा होगा आपको पता नही अब इसके लिए जनाब हम क्या करेंगे अब यहां पर हमें कोई लाइबरेरी चाहिए यह गदर जिसके जरीए मैं क्या कर सको कर सको फिए इस को कहते हिंत कर सका कर सको किए को कहीं से भी मैंने पास आया है उसको मैं डायालोग् magazines GO हुआम कर सकते हैं कर सकते हैं कर सकते हैं और दोगिए है कि एक आब जो कि एक अज़ एक जो कि एक उतमा कि एक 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 एक-एक तो सब्सक्वास है अच्छा तो यह में कहा मौझूद हूँ यह में मौझूद हूँ डायलोग फ्लो की डॉक्यमेंटेशन में रेफरेंस वाले पार्ट में मौझूद हूँ और उसमें अच्छा अच्छा रेस्ट एपियाई में इंके बस क्या है वी टु है और एक वी टू बीटा है कि अच्छा फॉल्प इन्हों में बता दियें के भरी यह एंडब पोईंट्स नहीं और पास डाइलोग फ्लो एपी डॉट कॉम अगर आप चाहते हैं स्पैसिफिकली मैं एशिया से हिट करूँ जल्दी रिस्पॉंस लेने के लिए तो आप वो एशिया वाला कर सकते हैं यह कर सकते हैं यह ऑप्शनल है लेकिन अभी तो ऑप्शनल यह अच्छा अब टाइलोग लोगी एप यह इसमें दो तरह की एप आई थीक है कौन कौन सी दो तरह की एप यह एप यह यह एक है प्रोजेक्ट इसे लिए एपिए कि आप न क्योंकि डाइलोग फ्लोग पूरा एजन्ट है आपको उस पूरे एजन्ट में आप जो कुछ भी वह लेकिन इंटेंट को रिमूव करना ठीक है पूरे-पूरे एजेंट को डिलीट करना यह भी आप कर सकते हैं अच्छा तो यह प्रोजेक्ट से रिलेटेड है कि वह डिलीट एजेंट गैट एजेंट और सेटेंट कि पूरा एजेंट आपको मिल जाएगा एजेंट के अदर जितने इंटेंट है सब कुछ आपको मिल जाएगा इस API के अंदर आप क्लिक करेंगे तो इसमें चाहिए यह चीज़ इस्तमाल करने के लिए और सो और जो भी चीज़ है अच्छा उसके बाद यह प्रोजेक्ट से र इतने अच्छे से नहीं देगा तो एंटीटी स्लॉट की तरह होता है जो अलेक्शा में हम अरड़ी पढ़ चुके हैं तो वो सारी सीज़ें करना उसके लावा काफी सारी सीज़ें जो जो आपना डैश्बोर्ट पर करते हैं इसी में कहीं पर आ रहा होगा डिटेक्ट सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब करना होगा आपको यह इसका यूरल है इसका यूरल है अच्छा उपर हम बेस यूरल देख चुके हैं बेस यूरल के बात से यहां पर चीज़ें बताई जा रहे हैं मिसाल के दौर पर डायलोग फ्लोड़ गूगल अपिया इस तरह गुश्ता डॉट कॉम के बाद स्लैश वीडू स्लैश उसके बाद सेशन कैसे लिगति हैं सबसे पहले प्रोजेक्ट इसके बाद प्रोजेक्ट इसके बाद इंवारूरमेंट उसके राधियवर अश्च donut आब एछ पर है coconut à जाते हैं तो अंदर मुझे प्रोजेक्ट की आइडी राइट जस्टू एक प्रोजेक्ट आइडी क्या चीज़ अच्छा उसके बाद एजेंट लिखूंगा जैसे लिखा वैसे उसके बाद से लिखर को से लिख वैंगे एक चीज है सेशन आइडी मेरी मरशी का कोई भी रेंडम स्ट्रें और इससे बात करना शुदू करते हैं तो मैं इक यूणीक सेशन आइडी बनाके उससे बात करवाद था तो बंदे ने बोला है तो उसको एक जवाब मिल गया अब अंदर राइट एक पॉंटेक्स बिल्ट हुआ होगा उसके बंदे ने बोला उसने बोला कितने लोगों के लिए बुक करना है तो यह सेशन आइडी 1-2-3 पर ही चल रहा है यह यह एबीसी जोगी मैंने लिखा था उ सेशन आइडी ने बोला कि टू सो स्कूल टू समझ में नहीं आएगा वो कहेगा यह क्या है वो कहेगा भाई भुक रूम बोलो या तो आई हम एक कंप्लेंट बोलो समझ रहों तो यह सेशन आइडी हर बंदे को युनीक हमार असाइन करता है अच्छा आम तौर पर मैं क्या आगा गया है कि तो फिर आपको मसला कर गया तो कोई भी ऐसी यूनीक अइन्टिफिकेशन जैसे जायर है जब भी यूजर क्रियेट होता है उसमें एक एक आईडी क्रियेट होती है उसमें कोई special character भी नहीं होता है, number होता है, letters होता है, तो वो इसमें मैं डाल सकता हूँ, बढ़ी आसानी से, तो user का जो भी वो ID होगी, database वाली, वो मैं यहाँ डाल देता हूँ, ताकि जब भी ये user बात करें, इसी ID से बात करें, और ये session ID expire हो जाती है, 5 minute के बाद, अच्छा, session ID मैंने दे दिया, अच्छा, अब ये और आ गया, अच्छा, एक session वाला case है, एक environments वाला case है, environments हमने discuss नहीं किया भी तर कि क्या होता है, तो एक session भी हो सकता है, एक environment भी हो सकता है, तो environment को भी हम फिला लिखना हो गटता है, तो हम session के जरीए काम कर रहा हो, अच्छा, तो ये ना session पूरा इस तरह करके बन जाएगा, अच्छा, उसके बाद colon और detect intent, ये पूरा मेरा URL, ठीक है, जिसके जरीए क्या हो रहा होगा, मैं इस URL के जरीए hit करूँगा, तो request कहा जाएगी, डायलोग flow के server में जाएगी, और डायलोग flow के server में specifically मेरे agent पर जाएगी, क्योंकि मैंने agent की क्या लगाएगी है, और वहाँ से मुझे response आजाएगा कुछ, अच्छा, अब session के लावा मुझे और क्या-क्या देना पड़ता है, इसको, मुझे request की जो body है, उसमें देना पड़ता है, इस तरहागा कुछ data, अच्छा, query parameters, ये एक मुझे देनी पड़ेगी चीज, अच्छा, ये query parameter क्या चीज है, इसको मुझे, ये इसकी ना असल में type बताई गे रहो है, तो मैं इसको new tab में open कर लेता हूँ, ये असल में म असल में दूसरी classes में भी ये नजर आ रहा होता है, तो वहां से गलती से कभी कभी हो जाता है, अच्छा, तो मैंने दूसरे, उसमेने टैप में, इसको open कर ले, query parameters क्या होता है, ठीक है, query parameter है ये, कि time zone, कि किस time zone से आप request कर रहा है, क्योंकि जाहर है अगर बंदा बोल रहा है कि टू डेस फ्रॉम नाओ, मैंने तो मुझा है, फ्लाइट कप चाहिए, आपको बुक चाहिए, वो कहेगा, वही थ्री डेस फ्रॉम नाओ, तो किस time zone से बात कर रहा है, जब तक मुझे ये पता नहीं होगा ना, मैं नहीं पता सकता, क्योंकि अमरीका में तो अभी, अभी स दुनिया में ना, क्योंकि हम प्लस में 5 प्लस है हमारा, तो आधी दुनिया में date बाद में change होती है, ठीक है, हमारी date पहले change हो जाती है, क्योंकि जो माइनस 8, माइनस 10 में जो रह रहे हैं, वो हमसे कितने तश गंटे, 11 गंटे दूर है, तो उनकी date बाद में, तो इसलिए time zone मुझे देना पड़ता है, अच्छा, अगर आप नहीं देंगे time zone, तो वो by default consider कर लेता है, कि जो chatbot पर time zone होगा है, बनाते लेख वांता है, क्या होगा, इस्टक होगे, वोगला चल रहा है, हाँ, मैं रोब के दुबारा लगा तो, ओ अच्छा, यह पताए क्या होगी है, य अच्छा, वो पूरा screen नहीं ला रहा हूँ है, टैम ला रहा हूँ है, अच्छा, अच्छा एक तो यह होगे क्वेरी बैरमेटर इसमें कुछ चीज़े दी वह एक तो हमने डिसकस कर ली बाकिया खुद से बढ़ दीज़ेगा क्योंकि वह लंबी कहा नहीं तो मुझे कोई क्वेश्चन भी तो साथ में भीजना पड़ेगा ना कोई टेक्स हो कुछ हो कि बंदा जैसे हाई बोल रहा हो हाई बेजना पड़ेगा बंदा बोल रहा है आई वांटेट आप भेज रहे हैं तो का यूञा ओट साथ तो यह टीन आपस क्या है यूनियन फिल्ट तो अगर ऑडियो भेज़ रहे हैं तो सरफ और टेक्स बेज़ रहे तो सर्फ टेक्स जाएगा ठीक है अगर आप तीनों भी भेज़ देते हैं तो वह सबसे पहले वाले को पकड़ देगा बाकी को एग्णोर करें तो यूनियन फिल्ड इस वज़े से इसको कहता है अच्छा तो टेक्स्ट लिखें गया और टेक्स्ट का भी नीचे जनुने पैर सब्सक्राइब कर लूँ अपने पास को अंदर तो अब मेरी बॉड्डी किस तरह बनेगी हो मैं बना लेका कियों कि तीन अलग अलग टैप में वारी कहानी कहानी पॉंट शुक लिए तो मेरे पास जो बोडी बनेगी अगर मैं आपक जो डायलोग-फ्लोब हैमा बेज़ें वो मेरे पास कुछ इस तरह की बनेगी ठीक है यह मेन पॉर्डी उन्होंने बताया अब इसमें से मुझे क्वेरी पैरम्स तो मुझे भेजना ही नहीं नहीं है अप्शनल चोड़ रहा हूं मैं इसको क्वेरी पैरमिट्रस तो डिफॉल्ट ढालेगा वगरा किया है अच्छा उसको मैंने बिल्कुल ही हटा दिया ओडियों में भेज नहीं रख तो ऑडियों को भी मैंने हटा दिया इन दोनों चीजों को भी मैंने हटा दिया अब सिर्फ इन पूरे इन पूरे इन पूर अपस में यूनियन है तो मैं दोनों पूर अठादा हूं एक ही बचेगा आफिर में तो मेरे पास कुछ इस तरह ही बॉर्णी बन भी अच्छा अब ये टेक्स्ट के अंदर भी एक अबजेक्ट है इसकी में टाइब मैंने तीसरे टाइब में खोली दिए डबल डबल क्या तरफिया है अभी तक मेरा यह बन चुका है अच्छा अब मैं तीसरी उसमें चबहादा हूं तो वह यह है तो कुछ इस तरह से हो जाए तो मेरा जो डायलोग फ्लो में बॉल्डी जाएगी वह इस तरह की बना के लेकले तो मुझे टेक्स की जगह बर क्या रखना होगा जोगे मुझे बडी में टेक्स मिला ना वो रखना वो तो मैंने का रिक्वेस्ट डाट बॉर्डी डॉर्ड टेक्स्ट इसी नाम से मुझे और देख लिकर लेकाऊ है इंताफ़ा है अग्वाइफ कोड में डिफॉल्ट कर दता हूं कि एन यू ऐसे ही ठीक है यह डिफॉल्ट अवारा लेंग्वेज कोड है अब लेंग्वेज कोड अगर आप देखना चाहरे हैं कि कौन-कौन से होते हैं तो यहां से जाके भी आप लेंग्वेज कोड एक बारे वैरिफाय कर सकता है तो इसम अपने पास इसको पेस्ट कर दिया सेम कोई चीज़ा जो मैंने पहले लिखी तो यह मेरी बॉर्डी तैयार होगी यह मेरी को बॉर्डी है जो मैं का भीजूगा डायलोग फ्लोग पे भीजूगा अच्छा एक चीज़ अब मुझे और भी चाहिए इसके साथ एक चीज इसके लिए उसके लिए इन्होंने शुरू में बात बताई लिए उसके लिए शुरू में बात बताई लिए कि आपको क्या करना पड़ेगा ओ और 2.0 की ऑथेंटिकेशन आपको कड़नी पड़ेगी तहां चलाइए वह अब यह ओ और 2.0 कैसे होता है वो भी हम देख लेता कि यह ओ और 2.0 जो है आपका उसको लेकर उसमें यह दो इसको आपको चाहिए होंगे यह क्या चाहिए होंगे यह दोनों इसको आपको चाहिए होंगे मतलब गूगल ऑवराल कंपणी गूगल है तो गूगल का एक ऑथेंटिकेशन सिस्टम है जिससे यह सब जोड़ चुके हैं तो गूगल का जो ओध है उसको इस्तमाल करते हुए आपको यह दोनों इसको पताने पड़ेंगे और इसकी अगेंस टोकन लेना पड़ेंगे तोक अब यहनुने अपनी अफ्टेंटिकेशन सिस्टम में पुरा इंटेगेंट किया रहा है अच्छा कहरा है फॉर ओर मोर इंफरमेशन ऑथेंटिकेशन ओभर वी आप यहां से देख लेंडिकेशन कैसे और चलते हैं इस लिंक्ट के अपर देखते हैं कि क्या हो रहा है अगी यह तो प्रिंसिपल एक यूजर का का Haj Almost र षाल खोए तो जो जिस पे आपको एमेल आथ्रस शुब और सर्विस एकाउन्टनहा आप जतने चाहिक है कर सकते हैं इन्टर्नली उसको खी एक यूझाल तह गटाउंट को लेकिन जाहिरा वो सर्विस एकाउंट होता है तो वो एक किसी खास सर्विस के लिए इस्तमाल हो सकता है वो हर चीज के लिए इस्तमाल नहीं हो सकता है तो यह हो गया उसके बात हो तो क्या चीज़ है वो पूरा बताया है है और कुछ लाइब्रेडी इस तरह ये लाइब्रेरी मौजूद नहीं है वाइद देख भी लेजए क्या बता हुए कि देख लेजए क्या पता आगई हुए इसमें चलते हैं नौट जैसे पर देखते हैं कि यह नहीं है यह नहीं है था जाइबरेडी मौजूद रहे हैं तो सारा काम जो हम रहे सब्सक्राइब कर सकते हैं वो सारा काम इस लाइब्रेडी के त्रू आप अब इस लाइब्रेरी को लिखते हैं कि यह सैट अप कैसे होगी यह आगा हम नौट जैस्ट नहीं अच्छा लाइब्रेरी में काफी जो है ना असान हो गया करना सब्सक्राइब करतेृट यह और सब्सक्राइब कि वैसे भी इस चर्शे को शने कि अ कराद मन की यह आए यह फागेगा करते के यहाँ पे अ करते फिसटेऊ 1फ बमतर भेत करते पा análä है एक इसे पाफ सेशन पाफ को मुझे देखा है अच्छा यह वाला है यह वाला है यह वाला है यह वाला यह यह वह स्वेड़ देख्षन कर दो किया पिर देख्ष है इस पे असल में उसको पाथ पे रखना पड़ता है उसका इक तरीखा है उसको रखना पड़ता है क्या नाम रखना पड़ता है क्यों सब्सक्राइब है इसे नड़ता है इस तन को जुन कर शा अचक्छ़ करेंचर संद्रक्राइब गुखल अशन त tension था स१र अचांट सक्षक्राइब होएं, अच्छ्ज wal थिया अचदिर केस ऑड़नेंचरी आटिए च्रीड तोर्सफों इस प्रवेजेट अगरा है यह उपर कि अधिकेशन यह आगया नहीं है कि यह आग्व गुगल एप्लिकेशन यह इसका ना होगा पीसी में भी और इसमें भी इन्वार्मेंट वेरीबल को सब्जट है ना अब ही पता चल जाएगा यह क्या है अच्छा तो हम चीजों को समराइस करते हैं कि हमने क्या देखा अभी तक हमने यह देखा हमने डायलोग फ्लोग की जो रेस्ट अप्याइस हैं उनको थोड़ा गोत रूबर के देखा कि वो किस तरह से उन्होंने डिजाइन किया हुआ है ठीक है एक यूरल होता है फिर हम बॉल्डी में अपना टेक्स डालते हैं उसको डायलोग फ्लोगी त नहीं थी तो मैंने भी इसके उपर एक रैपर लिखा था जो रैस्टे भी आई है वो सारी जो चीज़ है उसका नाम है डायलोग फ्लोग है वो भी एक मज़र देख लेता है कि उसमें कैसे होती है लेकिन यह सिर्फ सब्सक्ता है यह फ्रेंट है पर डायरेक लगाना मैंने अच्छा तो यह सिंबल इसमें आपको क्या करना पड़ता है इंस्टॉल करना बड़ता है एंपिम आई डायलोग फ्लोग है अच्छा कि एग्यों अच्छा यहां पर नीचे एक्जैंपल भी बनी अनिक लिखा मैंने उसके बाद यह पूरा सर्विस एकांट लाके मैंने यहां पर पास कर दिया और यह जो अगर फॉल्स पर कोई लॉग नहीं पर लिए उसके बाद क्या है नौट जिसक्लाइंट डॉट डिटेक्ट इंट उसके बाद सेशन इडी उसके बाद जो भी आपका टेक्स वह भीजा आपको रिस्पॉंस उसका में एक सिंपल लाइबरेडी है लेकिन अगर उनके खुद की लाइबरेरी मौजूद है तो हम कोशिश करते हैं कि उसको स्कावार कलाने निए अगर वो चलाने में काम्याव हो जाते हैं ठीक है है अधर वाइस पिर में इसी को स्तवाल रहें यह यह प्रोडेक्शनमे भी कुछ क्लाइंट को भी यह अलमदुरिल्ला हो सही चल भी है करना इन चीज़ों भी एपियाई को कि रापर किया हुआ तो हमने रेस्ट एपियाई को अबर्व्यू देगी है तो अब सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा मेरे डायलोग फ्लो में ठीक है और यह जो लिखा वार है ना सेलानी क्लास डिलीट दिस यह मेरे प्रोजेक्ट की आईडिय इस पर मुझे क्लिक करना पड़ेगा इस पर क्लिक करते ही मुझे यह कहां लेकर चला गया मुझे गूगल क्लाउड के डैश्बोर्ट पर लेकर चला गया अच्छा ऊपर नोट कीजिए का यह प्रोजेक्ट मेरा सेम प्रोजेक्ट सेलेक्ट हुआ हुआ है अच्छा उसके बाद मैंने ये बरकर मैनियू को क्लिक किया अच्छा उसके बाद में कहा गया उसके बाद में गया एपी आइस एंड सर्विसेज और उसके बाद में क्रिदेंशल गया नोट शोर कि यहीं से आता है यह से हमें सर्विस एकान्ट क्रियेट करना है सलगा ठीक है जी अब हमारे पास नहीं है यहां पर देखुद दो सर्विस एकान्ट पहले से बने हैं अब हमें एक अदद सर्विस एकाउंट और बनाना है हमें क्या करना है कैसे करूंगा मैंने सर्विस एकाउंट में चला गया हो तो मुझे पूरे डेडिकेटड पेडी के लिकर आ गया जहां पर सर्विस एकाउंट पने रहें अच्छा मैंने का create service account ठीक है service account का एक नाम मुझे रखना पड़ेगा मैंने service account का नाम रख दिया के dialogue flow client service account ठीक है यह मैंने नाम रख दिया account अब यह मुझे से पूछ रहे हैं कि उस एकाउंट का इमेल आईडी क्यों गया गूगल के अंदर चाहे वह यूजर अकाउंट हो चाहे वह सर्विस अकाउंट का एक अदर इमेल एड्रस होते है अच्छा इसका किता में बस कंटीनिव कर दिया मैंने डिस्क्रिप्शन रिखे बताए अच्छ अब यह मुझ से कह रहे हैं अब मुझे इसमें से कौन सा सेलेक्ट करना है मुझे क्लाइन सेलेक्ट करना है अच्छा अच्छा क्लाइन से ना क्या क्या हो सकती हैं और क्या क्या के लिए मुझे यीज़र पड़ेगी मिसाल के तौर पे अगर मुझे डिटेक्ट इंटक्ट करना है तो ।्देक्ट मैं क्लाइंट के जरीए कर सकता हूं इसी तरह मुझे कॉंटेक्स सेट करना है इस तरह की चीज़ें ऐसी जीज़ें जो फ्रेंट एंट पर यूजर जब बात करेगा चाइट सो तो जो चीज़ें करने की जुरूप पड़ती है वो इससे हो जाएगी जो एड्मिनिस्ट्रेट इसकी जुरूत नहीं है तुमें क्लाइंट वाले सर्क करता हूं बिलावजा मैं इडिशनल अग्सेस लेने के बजा है मेरे लिए वी शक्राफिशिक है तो मैंने क्लाइंड दूह से tutti यहां से सेट कर दिया कंटीनिक्स अटीनिों एसी मैंने किया तो एक औ्यों कोई है डाइलोग फ्लोग क्लाइंट सर्वेस एकाउंट इसके अंदर चाहिए इसके अंदर जाने के बाद मैंने कहा के अब मुझे यहां पर की क्रियेट करने तो नियू की अचा मुझे जेसन और डो बता रहा है जेसन वह लेटेस्ट और रेकेमेंड भी तो मैं जेसन करके क्रियेट कर रहता हूं यह जो आपकी सर्वेस एकाउंट का जो जेसन है इलाओ एक्सेस टूँ और क्लाउड रिसोर्स तो इस्टोरिट सीक्रेट लिए तो अब मैं क्या करता हूं मैंने इसको ओपन फोल्डर कर लिए इसको मैंने क्या कर लिया यहां से कर लिया कॉपी अच्छा और मैं अपने एंदर क्या होता है एक इसट्राइब होती है मैं और लेनिक्स में होटा एक है तो यहीं चीज़ लिए कर सकते हैं यहां पर आके मैंने एक फोल्डर क्रियेट कर लिया मैंने का सर्विस ठीक है एककाउट्स सर्विस एकाउंट में एस लगा दिया और सर्विस एकाउंट्स हो गया और इसका भी मैं नाम करने में असान रहे अच्छा और फिर मैं क्या करता हूँ अब मुझे इन्वाइर्मेंट वैरियेबल पे एक चीज सेट करनी है क्योंकि मैं लाइबरेरी को इस्तमाल करने जा रहा हूं तो लाइबरेरी में वह ऐसा बोलते हैं कि आप कोड में उसको शामिल ना करें सर्वेस अकाउंट को आप उसको इन्वाइर्मेंट वैरियेबल में रखें ताके वो सिक्योर ताके गिट में पुश करते हैं भी वह साथ में पुश ना हो अच्छा यह जब मैं लोकल मशीन में हो तो मैं इस तरह से कर रहा हूं ठीक है वंस मैं क्या चला जाओंगा तो आपक वह भी लगा सकते हूं ठीक है तो ऐसा नहीं है कि लोकल ही लगाँ तो लाजमी है मैं रिमॉट यूरल भी इसमें लगा सकते हूं अच्छा तो देखते हैं वह यह कैसे करके बता रहे हैं इसको मैंने यहां पर कर दिया क्लोज मेरा सर्विस अकाउंट क्रियेट हो गया उसक थिए अधिक है लाब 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 लाज सैट अठिकेशन अब यह सर्विस अकानू भी हमने क्रियेट कर लिया ठीक है रोल भी दे लिया उसको हमने एक अधर ठीक है अच्छा फिर क्या कि हमने Linux और Mac OS में इस तरह से Environment Variable Set होता है Windows के अंदर इस तरह से होता है अच्छा Windows में मैं recommend करूँगा कि आप Terminal से ना करें आप Start का बटन प्रेस करेंगे और E and V लिखेंगे तो एक Environment Variable का Option शो हो जाता है ठीक है और उसमें जाके आप user का जो Environment Variable है उसमें यह चीज आप साइट करें, ठीक है, अच्छा, तो मैं Linux और Mac वाला यह तरीका कर लेता हूँ, अच्छा, मुझे कहा जाना पड़ेगा इसके लिए, मुझे जाना पड़ेगा, अपने home, जो भी मेरा यह root है, मैंने terminal open किया, भाई दरे, terminal जब मैं default में open करता हूँ, तो यह home वाली directory पर खुझता है, अच्छा, इस home की directory को और मैं VS code में open कर लेता हूँ, क्योंकि text editor इसक्रीन से out करने के लिए, मैं इसको थोड़ा space दे देता हूँ, क्योंकि इसमें दूसरे credential भी लिखे में, आधे देखना है, तो आगी दाएगा तो पूरे लिए, अच्छा, credential equals to, अब equals to करके मुझे path देना है वो वाला, ठीक है, अच्छा, path कैसे देना है, मुझे, home से देना है, ठीक है, तो मैंने कहा कि भाई, home, home के बाद क्या है, भाई, service accounts नाप रखा देना, service accounts ठीक है, slash और salani class salani class.json ठीक है, यह मैंने service account, किस पे set कर दिया, अपने environment variable का set कर दिया, अब मैं इस machine में कोई भी Google की library इस्तमाल करूँगा अगर तो वो auto यहां से credential उठा लेगा, उसको पता होता है कि कैसे उठाना है, ठीक है, वो ही application जब हरीकों पे जाएगी, तो हरीकों में भी वो इसी नाम का environment variable तलाश करेंगा, अब इसको मैंने के कर दिया, क्लोज कर दिया, ठीक है, अच्छा, यह मेरे पास ZZSHRC था, क्योंकि मेरे पास टर्मिनल इस्तमाल हो रहा है, उसका नाम है ZSH, ठीक है, अगर bash कोई इस्तमाल कर रहा है, Linux में या Mac में, तो उसके बस bash RC कर क्या आ रहा होता है, ठीक है, अगर नहीं दिया तो आप बना लें उस क्रियेट भी कर सकता है, ठीक है, अब हम आ जाते हैं, अपने VS Code में, दुबारा से, ठीक है, यह बॉड़ी तो हम रेस्टिप क्याई के लिए बना रहे थे हैं, तो उसको हटा दो, बॉड़ी की अब हमें जोड़ती है, अच्छा, अब हम यहां क्या करना है, वो लाइबरेर लाइबरेंस में यहां बना लाइबरेरी का मुझे, मैंने इन्स्टॉडर और मैंने लाइबरेद का ρ में और बना सर्वर सेमार को मैंने अजंवे fat सब्सक्राइब फो सब्सक्राइब सब्सक्राइब के लिंक दिया हुए कोई के स्टार्ट के डॉक्यूमेंट में चला गया और यहां से नॉर्ड जैस का जो पूरा पॉर्ट था यहनि के रिक्वाइर करना यह रिक्वाइर कर लिया मैंने या पर वही टॉक पेस को अच्छा हमारे केस में रिक्वाइर नहीं होगा हमारे केस में इंपोर्ट होगा अच्छा हमने इंपोर्ट कर लिया है अच्छा उसके बाद मुझे क्लाइंट को इनिशियेट करना है अच्छा अब उसके बाद मुझे क्या करना है डिटेक्ट इंटेंट का फंक्शन कॉल करना है ठीक है यहां तरह यहां अब यह डिटेक्ट इंटेंट में कहा करूँगा इस बीच में करूँगा इस जड़ागा यह मेरा डिटेक्ट इंटेंट का फंक्शन है इसमें कुछ पयरामिटरज इसको इनिपुट दिया है जो के project ID है, session ID है, query है और context है और language code है तो ये सारे parameters हम समझ चुके हैं कि ये क्या होते हैं, right? Project ID पता है हमें क्या होती है session ID है, हमें पता है क्या होती है unique ID हमारी user को देते हैं तो मैं project ID सबसे पहले लेकर आ जाता हम कहां से मिज़े दिलेगी project ID मेरी dialogue flow में गया और मैंने कहा ये मेरी project ID है सेरानी ग्लास डिलीट इस अच्छा session ID है कहते हो, session ID 123 ये मैंने अभी फिलाल के लिए बना दिये ये मैं कुछ mistake कर आँगे ये मैं है इस ऐसंसिंष्णा ह मैं होगी वह यह नीचे अलग से संपंस्टो बहुत कर लेटे सब सर्बूर कंडु वेए प्रेव्द करनऊ वह यह निखक्षिन हो धें निख लिए नियुक्त लिए प्लन रहे हैं प्लतिए वडिविट हा यह फंक्शन को अच्छा यह हो गया जी जन्रावार प्रस्ट एग्जिक्यूट क्वेरी भी एक फंक्शन है जो के बाद में कॉल हूँ मेरा ख्याल है कि कोड हमेना खुद से थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा यह इस तरह से नहीं चलेगा इस फंक्शन को थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा अपनी जरूरत के हिसाब से इसको मैंने कट किया यहां से और मैं वापिस इसको अंदर लाया और वापिस अंदर लाने के बाद मैं यह फंक्शन हटाके इसको जो कि मेरे बस अल्रेडी एक फंक्शन है जो हिट होता है तो मैं उसके अंदर इसको एक्जिक्योट करता हूं तो मैं इसको फंक्शन से बाहर कर देता हूं पूरा कप्राइब और प्रोजेक्ट आइडी मैं दुबारा से यह से कॉपी करता हूं और मैंने कहा कि आए इक प्रोजेक्ट आइडी इक्वल्स इस ठीक है एक कॉंस्ट इवाने बना दिया सेशन आईडी का भी एक कॉंस्टेंट बना देता हूं सेशन ये फिलाल हार्ट कोड़ेड है लेकिन असूलन होगा यह कि जब रिक्वेस्ट आई की मेरे पास तो मैं वहीं से यूजर जो भी यूजर लॉगिन है उसका कोई यूनिक आइडेंटिफिकेशन में फ्रेंट्रेंट से ही अच्छा कॉंस्टेंट क्वेरी क्वेरी क्या वह अच्छा मेरे कैस मेरे क assess मैं कोई नहीं है लैंग्विच कौर्ट मेरेगेस में है अच्छा मॉयहाश यह मैंने सारे के लिए जो मुझे चाहिए और और नीचे का चल रहा है अच्छा सेशन क्लाइन के बाद यह सेशन का पाथ जैनरेट किया गिए यह चाहिए जो पता रहा दा लंबा सा पाथ होगा उसके बीच में प्रोजेक्ट यह होगी तो यह वो जेनरेट किया गया तो यह सेशन पाथ क्या हो गया जेनरेट हो गया अब यह रिक्वेस्ट की पूरी बॉरी बनाई है हमने जो request की body बनाई थी थी थोड़ी देर पहले हमने बनाई थी कि query input था फिर text था फिर dot text लेंविज पोड तो यह इसने request इस तरह create कर ली अच्छा context हमारे case में नहीं है तो हम इसको remove कर देते हैं ठीक है context हमारे case में अभी खिलाल है अभी simple simple request जस्टन भेज लें अच्छा फिर इसने कहा कि responses dot अच्छा यह अवेट क्योंकि इस्तमाल हो रहा है तो मुझे पूरे मेरे function को क्या करना पड़ेगा एसिंक बनाना पड़ेगा ठीक है तो मैं इस पूरे function को अपने एसिंक बना दिया रहा है अगली ग्लास का भी टाइंग हो गया है जल्दी से एसको चलाने की कोशिश करता है सब्सक्राइब कर देखते हैं कि उसको आया कि पता चल रहा है कि नहीं पता चल रहा है अब हम हाई बोलेंगे अगा में response कौन सा बलना चाहिए जो डायलोग फ्लोव पर response है 700 अच्छा ये चैटपोड मेरा server जो वो crash हुआ है किस वजह से crash हुआ है अच्छा मेरा server crash हो रहा है जब मैं या से को बेचता हूँ अच्छा रिक्वेस्ट आते ही मेरा server crash हो जा रहा है देखता हूँ जी क्या request.body.text इसको नहीं मिल रहा क्यों नहीं मिल रहा हो अच्छा express.json मुझे उपर लिखना पड़ेगा सही है उसके इलावा क्या होगा body को parse नहीं करता हो तो इसलिए मुझे यह नहीं अब भेजते हैं दुबारा से try करते हैं अभी भी crash होगी है अब क्या मसला हो लोग कुट नॉट लोट ड़ीफॉल्ट credentials अच्छा यह इसको default credentials नहीं मिल रहे उसका reason यह हो सकता है कि जब चलता हूँ अगर उसमें मैं environment अब अपडेट करता हूँ उसको पता नहीं चलता तो टर्मिनल को ना बंद करके दुबारा खूलना वड़ता है जब जाएगे उसको वह चीज मिलना शुरू होती है तो मैं क्या करता हूँ मैं पूरे VS code को बंद कर देता हूँ ठीक है VS code को मैं कर देता हूँ अब मुझे जाना पड़ेगा सीडी जी पीछे बैटने शुरू करने थोड़ा थोड़ा जो आपके बास वीटें अवेलबल और बाकी लोग बाहर वेट करने अब कर दो अच्छा वालियों इस code में खोटा सा कोई error है जिसकी वजह से अभी भी crash हो रहा है तो इंशाललह यहां पर हमारी क्लास को अग्ली क्लास का वक्त हो गया है तो आप सब लोग प्लीज जा सकते हैं इंशाललह अग्ली क्लास में इसको यहीं से कंटिग्यू करेंगे जहां से हमने छोड़ा है ठीक है जिए जिए अच्छा भई दोस्तों क्लास क्लास में हम क्या कर रहे थे कि हमारे पास यह एक अधार की अप्लीकेशन जो यह वेब के फोल्डर में पड़ी वी और रूट पे जो हमारे सर्वर पड़ावा है को हम हम इंटिग्रेट करने की कोशिश कर रहे थे डायलोग फ्लो अधार और रियक्ट की अप्लीकेशन से हम डायक्ली डायलोग फ्लो को कौल नहीं कर सकते हैं लेकिन हम कर नहीं रहे उसका रीजन यह कि के फ्रेंट एंड पर हमारी क्रिदेंशल एक्सपोज हो जाएंगे सब लोगों में तो इसलिए हमने क्या किया था रियक्ट की एप्लिकेशन से रिक्वेस्ट भेजी थी हमारे एक खुद के सर्वर ठीक है और वहां से हम डायलोग फ्लो को कॉल करवाना चाहरे थे और हमारा व अच्छा और अब मैं इसको चला के देखता हूं कि इसका रिस्पॉंस ठीक है मैं वेदर रेस्ट्रेंट से इसका रिस्पॉंस आ रहा है अच्छा प्रॉब्लम क्या थी जो मैंने गड़वड की थी वह गड़वड मैंने यह की थी कि मेरे पास जो सर्वेस एकाउंट है वो यहां होम के फोल्डर में और यहां सर्वेस एकाउंट के अंदर यह पढ़ावा था ठीक है तो इसका जो तो इस सर्वेस एकाउंट का मुझे क्या करना था एपसलूट यूरल रखना था एंवार्मेंट वैरियेबल में जो मैं मैंने इसको होम से रखा था तो होम से जो वो रेलेटिव हो जाता है अच्छा तो एबसुलूट यॉरल कैसे अभी यहां पर दिखा देता हूं आपको कि एबसुलूट यॉरल कैसे मैंने का डॉलर और क्या नाम तो उसका गूगल क्या ग्रिडेंशल मैं यह देखना चाहरा हूं सर्विस एकांट किस इस नाम से था तो अब मैं देखना चाहरा हूं कि इस इंवाइर्मेंट वैरीबल में क्या पड़ाव है तो मैं क्या करूंगा टॉलर और पेस्ट कर दूँगा यह तो मेरे इसको यह हूँ इसका पात है सर्विस एकांट्स स्लैश सेलानी क्लास डॉट जेसन अच्छा मैं इसको यूजर से नहीं लगा रहा था मैं इसको लगा रहा था हों से तो मुझे यूजर से लगाना था एबसूलूट पात देना था तो अब इसको यह सही बिलना शुग हो गया तो मैंने इसको बंद कर दी है और यह इन्वाइरमेंट वेरिवल कहां पर साइट होते हैं यह आपके हों डिरेक्टरी में अगर कोई लिनिक्स पर या मैक पर तो उसमें दोनों में सेम तरीट है यहां पर आपके पास जो भी आपका टर्मिनल है वह जी एस है अगर तो जी इसको मैं डबल क्लिक करूंगा और यह मेरे पास ओपन हो गया जितने भी इन्वाइरमेंट वैरियेवल है वह सब यहां पर ओपन हो गया तो यहां पर आप देख सकते हैं जी असे चारसी के अंदर लिखाव है एक्सपोर्ट गूगल एप्लिकेशन क्रिदेंशल और उसके बाद यूजर से और लेके पूरी फाइल के नाम तक लिखाए विंडोस में भी जवाब रखेंगे तो आपके इंवाइरमेंट वैरियेव इसमें पर आफिट उसके बाद पूरा आखर तक पाथ वो देना है इसमें वैरियेव पाथ इसमें नहीं चलेगा जैसे मैने लास्ट इंडिया होगे अच्छा तो अब यह सब चीज़ें वो करके अपनी एप के अंदर आ जाते हैं और इस कोड को लाइन बाइन एक तफ़ा समझ लेते हैं कि इसमें क्या होगा है अच्छा उसके बाद डायलोग फ्लो की लाइबरेरी को इनिशियलाइज किया हुए ठीक है डायलोग फ्लो की लाइबरेरी को इनिशियलाइज करके एक मैंने session client बना दिया अच्छा उसके बाद express की एप को इनिशियलाइज किया course को लगाया body parser को लगा दिया उसके बाद मैंने code को define कर दिया अच्छा पोर्ट को define करने के बाद मेरे पास क्या है मेरे पास तीन अदर राउट है अच्छा और जैसी ही रिक्वेस्ट आएगी तो क्या होगा प्रोजेक्ट आइडी मुझे मेरे चैन्वाट की पता है fix कर दिया मैंने session id भी मैंने फिल्हाल के लिए fix कर दिया लेकिन असूलन मुझे user से लेना चाहिए तो मैं आप बलके इसको हाथ क्या देटा मिलेगा कि जो है तो प्रोजेक्ट आइडी मुझे पता था session id मैंने user front end से मंगवा लिया क्या वो क्या बोलना है चैन्वाट को वह भी मैंने front end से मंगवा लिया language किस language में मेरा असल में language मुझे बताने की तो जूरूत नहीं है इस बास नहीं भी बताओं को तो चल जाएड़ा क्योंकि मेरा अगर फ्रेंच पेज क्लिक करते हैं तो इंटेंट सारे गायव हो जाएगे आपको वह इंटेंट जितने भी English में बनाया ना वह फ्रेंच में आपको दुबारा बनाने पड़ते हैं तो यहां पे जब मैं बोलूँगा इंग्लिश तो वह इंग्लिश वाले और आपकी और फ्रेंच वाले इंटन्से मैच करेगा अगर नहीं घुगतने जिफॉल्ट होती एगा उसको शेंट जो मेरे पास तोष मेन नहीं वह लिखाई तो चलेगा लेकिन प्रिवी मेंने लिखते हैं जी तुम्हारी बात नहीं समझा दुबारा हुँ आपके दोस्त कह रहे हैं अगर सब लोगों की तबज्जा है यहां तो यह कह रहे हैं कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि अगर अमेरिका से कोई रिक्वेंस कर रहा है तो और पाकिस्तान से कोई कर रहा है तो ऑर्टमाइटिक उसको हिंदी या और दू समझ ले ऐसा करने की जुरूद क्यों पेश आएगी अगरे आटो डिटेक्ट करें लेकिन ऐसी तुम्हें क्यों लगता है कि ऐसी जरूद पेश आएगी तो जब बंदा उर्दू में बोल रहा हूंगा तो फ्रेंट एंड पता होगा नहीं उर्दू में बोल लाता हूंगे और लिखे वे जाएगे नहीं पता नहीं सही तरह इन्हों ने सवार किया रहा है तो इस ने किया रहा है तो इस अगर बंदा बात कर रहा है बात करते करते अगर उसने इंग्लिश लिक रहा है तो इंग्लिश में रिस्पॉंज जाना शूरू होगे अच्छा ये डाया लोग फ्लोग एंदर ना बिल्टेन फैसलिटी निया के ऐसा हो जाए लेगें आप ये कर सकते हैं शिल वो कर रहा से सकते हैं अच्छा यह बाइद आवे मुझे यह भी नहीं लगता कि इस तरह की किसी जिसकी जरूता है पता है क्यों तो जितने वीचर आप सोच सकते हैं वो सब यह डाल सकते हैं लेकिन यह जायद सी बात है क्योंके लिमिटर होता है बड़ी कंपनी है तो क्या हुआ हो तो जो मोस्त इंपॉर्टन चीज़ ना वही कैसे होगा गूगल की बहुत सारी एपियाई ऐसी है ट्रांसलेट की एपियाई है गूगल स्पीच एपियाई है यह एपियाई में जब आप वह बेचते हैं आपको हर रिक्वेस्ट को पहले डिटेक्ट लैंगवेज की एपियाई के बेचना पड़ेगा वहां से इंग्लिश वाले पर फ्रेंच वाले पर तो जो लैंगवेज डिटेक्ट होगा यह उस पर बेजेंगे आप और वहां से आपको वही रिस्पॉंस आगे तो इस तरह से यह किया जा सकता है लेकिन ऐसा कभी भी नहीं होगा मिसाल के दौर पर कराची में कोई चैट पॉर्ड इंप्लिमेंट करता हूं तो कराची में में मेरे पाद दो लैंग्वेजिज है एक उर्दू है लेकिन ऐसा नहीं होगा कि बंदा उर्दू में बोलना शुरू करें और इंग्लिश में क्योंकि कीबोर्ड पर ही तो इंग्लिश के लेटर लिखे वा रहे ना वो इंग्लिश तो उस पॉइंट पे मुझे पता चलिए अब उर्दू में बात करेगा तो मैं फ्रेंट टाइंट पर यह डिसाइड कर लूँगा कि अगर चैक पर अर्दू लगा वह तो मैं अलग एक लिए प्लीस्ट यह भी हो सकता है कि यह मैं यूजर से याज़ा पैरामिटर मंग वा पर गलती से तुमने कोई फ्रेंच के ऐसा वर्ड लिख दिया जो तुम्हें भी नहीं पता अब वो फ्रेंच हो गया पूरा अब तुम यह भूनते रहो गया यह सही कैसे हो उस दिन टेलीग्राम में यह हुआ था हम अब मैं सोच रहा हूं उसको सही कैसे करूं तो इसलिए ना यह लेंग्विज इस तरह की चीज़ को आटोमाटिक कभी भी नी चेंज कर रहे हैं वो कंसेंट पर चैया नहीं होता है उसके बाद यह बॉयलर प्लेट है कि सारा सेशन आइडी ए सेशन पाथ जो रेस्ट है रेस्ट एप्याई जब हम पढ़ रहे हैं तो उसमें सेशन पाथ बनाने का एक तरीगा बताया था तो इन्होंने वह काम आटोमेट किया वह इन्होंने एक च्छोटा तो फंक्शन बन क्ता हो कि इस पूरे और को अगे ना सब्सक्राइब मैं यहीं पर सामने रखते हूं ऐससे मेरा काम खेर है तो यह नहीं रिक्वेस्ट पोपजेक्ट बना रहा हूं और यह कौन से रिक्वेस्ट बना रहा हूं जो रिक्वेस्ट मैं डिटेक्ट इंटेंट में बनाके पूरे जैसे एक वाक्व कॉल कर रही है तो इन्हों नहीं अच्वेस्ट की तरह गई कुछ में इसके पूरा रिक्वेस्ट और इसको बनाके हमने इनदर इसको पास किया इन कोड़ पुष्प वोपफुली यहां पर कोई ऐसा तो नहीं होगा जिसको पता नहीं हो लेकिन अगेन बता दे रहा हूं कि section A के नाम से जो रेपाउजिटरी है इसमें मैं सारा कोड पुछ करना हूं एक section B था क्योंकि section A और भी दोनों मर जो गया तो अब B में मैं कोई code पुछ नहीं करता है सारा A में पुछ होगा अच्छा यह detect intent में मैंने भेजा अच्छा async await वाले तरीके से भेजा इस पर मैं dot then भी लगा सकता था ठीक है वो भी option available है लेकिन async await छोड़ा नया तरीका है त बहुत लंबा चौड़ा सा object है ठीक है इसमें चैट बाट के response के इलावा भी एक हजार चीज़ है अच्छा वो हम देख भी लेते हैं कि वो चीज़ें है क्या इस पूरे response को मैं क्या करता हूँ console भी करा लेता हूँ और उसको भी हम एक नजर देख लेते हैं कि यह उसमें responses इसका नाम इन्होंने रखा है तो responses का मतलब है एक से ज्यादा response है अच्छा तो यह हमारे पास response आ गया इसको मैंने console भी करा लिए और इसमें जो आंसर था यह जवाब दिये वह कहां पर है responses क्योंकि एक एरेया एक से ज्यादा response होगया जौट क्वेरी रिजुट फुल्फिल्मेंट टेक्स्ट फुल्फिल्मेंट टेक्स्ट के अंदर चैट पॉर्ट का response होगा कौन सा response डिफॉल्फ रिस्पॉन्स अगर मैंने डिफॉल्फ रिक्स नहीं विजा यह खाली होगा यह भी जहन नहीं रखना तो मैंने इसको console भी करा दिया पूरे responses को और console कराने के साथ सथ जो मेरा जो text है, जो default उसका text भेजा है chatbot में, उसको भी console करा दिया और उसको user को वापस भी भेज दिया, ठीक है, और वापस भेजने के बाद, जाहरे मेरी react की application में पहुँच चुका है, वापस भीजने के बाद, मैंने react की application में, उसको किस area में कुश करवा दिया, जहां पर वो सारे message मेरे display होते है, state variable के लिए, ठीक है, मैं वापस जाता हूँ, और मैं react में गया, app.js में चला गया, ठीक है, ये मेरा वो request है, जो मैंने server पर गई दी, response इसके अंदर आएगा, मैंने response.data.text को console करा है, कि response जो server से मैंने भेज जाए, वो आया कि सही तरह से पहुचा है, यहां पर, पहुंच गया है भी सही तरह, उसको मैंने set messages के अंदर रखवा दिया, bot है इसका sender, और जो text है, वो क्या है, response.data.text, ठीक है, इसको मैंने रखवा दिया, और मैंने form को खाली करवा दिया, text field को भी मैंने खाली करवा द जाए, तरह, तरह, जाए, ठीक है, वाट इस नेम फूर सिटी, आइड नो, विच शेटी, चलो इसको बता दें, लाहॉर, किया रहे है, इन लाहॉर, इस फिफ्टीन डिग्रीज आउटसाइड, थैंक यू फॉर पॉलिए, वेधर रहे है, ठीक है, अभी भी ये कॉलिंग, जो जो हमने शुरू में लगाया था ना, फोन बनाते वेए, वो अभी तैक इसमें आ रहे है, तो इसका मतलब क्या है, कि हमें सब सारी जगाओं से कॉलिंग यह होई है, तो इतनी चीज सब लोगों को समझ में आ गई है, अच्छा, ये हो जाएगा, अभी 15 मिनट में, अभी आप लोगों को यहाँ पर बैठके, 15 मिनट का टाइम है आपके पास, आपने चैट अप्लिकेशन पहले से बनाई ही है, सब लोगों आपने चैट अप्लिकेशन सब लोगों ने अपने हाँ से बनाई ही है, रियक्ट पे, और अब उस मेरा ये डायलोग फ्लो का एक च अभी तक हमने क्या पढ़ लिए है, ठीक है, लास्ट टाइम हमने जो ड्राइन बनाई थी उसमें, वो होगी, most probably save होगी उसमें, तो हमने क्या कर लिए है, SMS पे, WhatsApp पे, टेलिग्राम पे, Facebook पे, phone, call पे, ठीक है, phone call कॉल करते हैं, तामस्तों होगों, वेब साइट पे, embedded code गे तुरू, और अब React एप पे भी हम इसको integrate कर चुके हैं, अभी तक हमने webhook वाला part यह नहीं पढ़ा है, अभी dialogue flow से जो hardcoded answers अभी हमें चारों-पांचों platform पे मिलने शुरू होगा, ठीक है, और अब हम अगला काम ये करेंगे, जैसे ही आप लोग य कर लेते हैं, जितना मैंने बताया है, जैसे ही आप ये complete कर लेते हैं, उसके बाद क्या होगा, कि हम webhook पढ़ेंगे, और इंशालला फिर हमारा ये course एफ्तिताम की तरफ पहुंचेगा, एक दो छोटी-छोटी चीज़ें हो रहे हैं, अगर वक्त मिला तो मैं वो भी करना च कंचनला या, कि आप ही नियुकु का ओप्टों प्तॉप देंगे हैं, लेकिन निचालयव पूरे दिनी आपक्लास चल रहे होता है। 24 गंटे वाला? कितने गंटे वाला? 24 गंटे वाला सही है? 24 गंटे वाला? खाना सब के लिए जो बनाया ना उसका चैट बॉर्ड वरजन मना देंगे यह कुछ सोचेंगे इसी से रिलेड़ कुछ ना कुछ सोचेंगे खाना खाने जो आ रहे हैं उसके बास को आम मुबाइल होगा लेकिन हम अगर वहां पे उसके बाहर रखते हैं जो डायरेक्ट आ रहे हैं वहां पे काउंटर पे लोग उसको बंदे से पात ना करनी पड़े वो चैट पॉर्ड से बात करें अभी तक तो अभी तो में कोर्स कंपीट करेंगे ना तो एक इंशाल्ला हम चैट पॉर्ड हिंदी में भी बना के देखेंगे सही है करो एक रियक्त क्युपर चैट एप्लीकेशन बहले चैट अपिलिकेशन बनी इंटरनेट से डायफलों का रिसपॉंस देखना है बस जैसे हर बंदे के पास अपना अपना चल रहा हो हमाँ सभी और पॉइंट तो भी नोटेट हरी को पर डेप्लॉय होना चाहिए यह लोकल मशीन में चला के दिखाने ही जुरुत नहीं है